हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और आज ट्यूसडे है, मंगलवार है, तो सब मिलके बोलेंगे जय श्री राम, जय बजरंगबली। ओके, और आज का मेरा रीडिंग का थीम यही है कि आने वाले 15 डेज, 15 दिन हनुमान बाबा आपकी आ, कौन सी विश को यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं, कौन सी विश है जो आपकी पूरी होगी आने वाले पंद्रह दिन में। ओके, हनुमान बाबा क्या urgent message आपको देना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं, क्या गाइडलाइंस होगी जो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी। ओके, जो निकलेगा मैं यहाँ पर बताऊंगी आपको। और ये collective reading है, जनरल रीडिंग है, तो आप अपनी अपनी सिचुएशन से यहाँ पर मैसेज लेना है। ओके, जो मैसेज आपसे आपकी सिचुएशन से रेजोनेट होते हैं वो आप ही के लिए होंगे, अदरवाइज वो किसी और के लिए होंगे। ओके, तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझने की कोशिश करना आप सभी। और ये पंद्रह दिन हनुमान बाबा कौन सी आपकी आ, ऐसी पुकार है या ऐसी भक्ति भावना जो आप कर रहे हो उनके प्रति, आ, जो सब अपने अपने धर्म से लेना, एक मैं सिर्फ मेरा इंटेंशन वही है कि इन 15 डेज में हनुमान बाबा आपकी कौन सी विश यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं या पूरी होने वाली है। ओके, और टाइमलेस रीडिंग है, आप इसको कभी भी देख सकते हो। और जिसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना whatsapp number भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। और मैं कमेंट्स में कभी नहीं अपना whatsapp number शो करती हूँ या वहाँ पर डालती हूँ, ठीक है। मेरा नंबर सिर्फ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और व्यू रिप्लाई जो फ्रॉड आ रहे, चीटिंग आ रहे, प्लीज़ उनसे अवेयर रहे, उनसे बचने की कोशिश करें। हर कमेंट्स पे उनका रिप्लाई आता है, हर कमेंट्स पे मुझे अब मुझे गुस्सा नहीं आता है, अब मुझे पता है उनके ऊपर आ, मतलब इतनी बचपना सब हो रहा है ना यहाँ पर कि आ, <laughs> आप सब भी देखते होगे वो सबको। ओके, तो मैं यहाँ पर रीडिंग स्टार्ट करती हूँ और ये जनरल रीडिंग है, collective reading है यहाँ पर, ठीक है। तो आप अपनी अपनी सिचुएशन से यहाँ पर लेना और प्लीज़ पॉजिटिव हो जाइए, रिलैक्स हो जाइए और प्रेयर किए हनुमान बाबा से कि हनुमान बाबा आने वाले पंद्रह दिन में कौन सी अपॉर्चुनिटीज़, कौन सी ब्लेसिंग्स आपकी तरफ यहाँ पर भेज रहे हैं। ओके, तो मैं यहाँ पर रीडिंग स्टार्ट करती हूँ। ओके, ओके, एकदम कार्ड्स निकले हैं ये। वाओ, फर्स्ट है ace of swords, okay, king of wands and four of wands and nine of swords and three of swords. ठीक है, मैं पता है वन कार्ड से आ, करने वाली थी रीडिंग, आ, लेकिन यहाँ पर सभी एक साथ गिरे हैं, जो कि मतलब एक अलग ही तरह के मैसेज यहाँ पर देना चाहते हैं हनुमान बाबा आपको। ठीक है, जो भी अपने जिस धर्म से भी हो वहाँ पर उस परमात्मा की तरफ से आपको यहाँ पर मैसेज लेने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हनुमान बाबा सबसे पहले तो आपको यहाँ पर कौन सी खुशखबरी यहाँ पर आपको देना चाहते हैं, इन पंद्रह दिन में इतने आ, कौन सी खुशी को लेकर आप हैप्पी हो सकते हो। सबसे पहले तो यहाँ पर आ, ये जो थ्री कार्ड्स है ना बहुत पॉजिटिव निकले हैं यहाँ पर आपके, जो आपको यहाँ पर बता रहे हैं कि आपके सबसे पहले तो आप बहुत बहुत यहाँ पर खुश होने वाले हो। इतना मतलब आने वाले पंद्रह दिन आपको स्पेशली यहाँ पर कुछ तो गुड न्यूज़ हो रही है आपसे घर को रिलेटेड लेकर, या आपकी फैमिली में कुछ ऐसा ऐसी ब्लेसिंग्स आ रही हैं उनकी, या ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं जिसकी वजह से आप है ना इस ये दोनों पेन से आप इस दुख दर्द से आप बाहर की तरफ आ रहे हो। यहाँ पर अब भी मतलब आप तो लिटरली आप ये सोच रहे थे कि कब मैं इस सिचुएशन से बाहर निकलूँगा। एक आपकी शायद चीज़ों को आप है ना आ, बहुत ऐसा फील कर रहे थे आपके क्या आ, ये ये सब कुछ मेरे साथ ऐसा ही चलता रहेगा, क्या कुछ बेटर होगा कि नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि आप है ना बड़े उदास नज़र आ रहे थे हनुमान बाबा को, जिस धर्म के भी हो, बहुत सैड एनर्जी में आप उनसे प्रेयर कर रहे थे, प्रार्थना कर रहे थे। एक आप शायद अपने आप को संभालने की बहुत कोशिश कर रहे हो, बहुत मतलब एक कहते हैं ना कि हाँ हर तरफ से आ, हर तरफ से अपने आप को जोड़ने की या कि सबसे मिक्स करने की कोशिश कर रहे हो यहाँ पर, क्योंकि आपने है ना बहुत आपका आपका हार्ट ब्रेक भी हुआ है, आपका दिल दुखा है, या आ, किसी की वजह से या किसी रिलेशन की वजह से आपको बहुत आ, कहते हैं ना तकलीफ में अपने आप को शायद आपने डाला है या आप गए हो वहाँ पर। ठीक है, एक मैं बहुत तकलीफ देख रही हूँ, कहते हैं ना कि जब हम किसी चीज़ के लिए प्रार्थना करते हैं, प्रेयर करते हैं, एक दिल से जो कहते हैं ना कि दिल से हम किसी चीज़ को मांगते हैं, एक समर्पण कर देते हैं, एक कहते हैं ना कि जब हम आ, कुछ रास्ता हमें नज़र नहीं आता है, सिर्फ हमें ईश्वर का रास्ता नज़र आता है, उन्हीं से हम उन्हीं से लगन लगाते हैं, उन्हीं से हाथ फैलाते, उन्हीं के सामने उन्हीं के सामने हम झोली फैलाते हैं। ठीक है, एक जब आपको हनुमान बाबा में एक ऐसे दुख और तकलीफ में देखा है जहाँ पर आपका लिटरली आप बहुत ज़्यादा नर्वस हो, उदास हो और उस सिचुएशन में आपने हनुमान बाबा से या जिस धर्म के भी हो आप, वहाँ से आपने बहुत कुछ आ, अपने आप को सरेंडर किया है और प्रेयर की है, प्रार्थना की है यहाँ पर कि हे ईश्वर, हे परमात्मा, मुझे इस इस दर्द से, इस पेन से, इस साइकिल से मुझे बाहर निकालो और मुझे एक नई राह दिखाओ, मुझे एक नई ज़िंदगी की तरफ लेके जाओ, मुझे एक नए रास्ते की तरफ यहाँ पर लेके जाओ, जिसमें एक कहते हैं ना कि सच्चाई है, क्लियरिटी है, एक प्यार है, एक ए, वो हर चीज़ है जो आप वहाँ पर चाहते हो। ये कुछ आपकी प्रेयर रही होंगी, प्रार्थना रही होंगी। तो यहाँ पर हनुमान बाबा आपको बताना चाहते हैं कि जिस दुख दर्द पेन में भी थे आप, वहाँ पर उस चीज़ से आप निकलने वाले हो। आपको मतलब ऐसी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं कि जहाँ पर आपका रिलेशन से लेकर या फैमिली में कुछ आपके साथ कुछ ऐसी चीज़ें हुई थी जहाँ पर आप बहुत अकेलापन फील किया था, बहुत नर्वस, उदास, आपने सैड एनर्जी में अपने आप को रखा, तो वो फैमिली की जो एक कहते हैं ना आर्गूमेंट या रं, रंजिश होती है, एक नेगेटिविटी होती है या चीज़ों को हैंडल नहीं कर पाते, तो वो सब चीज़ यहाँ पर आपकी बैलेंस कर रहे हैं हनुमान बाबा। आपका हार्ट चक्रा हील किया जा रहा है, आपको बहुत खुश किया जा रहा है, आपको इस नेगेटिविटी से निकाला जा रहा है और प्लस आपको बैलेंस किया जा रहा है। हनुमान बाबा आने वाले पंद्रह दिन में आपका ध्यान बस आपको ऐसी जगह आपको ले जाने लगा रहे हैं जहाँ पर आपको आप ही की वहाँ पर अच्छाई है, जहाँ पर आप ही का भला है, वहाँ पर कि आपको बच्चे इस सिचुएशन में अब नहीं रहना है, आपको सिर्फ अपने करियर की तरफ यहाँ पर फोकस करना है। लिटरली वो वहाँ पर इन पंद्रह दिन में आपकी एनर्जी ऐसी रहेगी कि आप इस दुख दर्द पेन में नहीं रहने वाले हो। आपका फोकस, आपका माइंड, आपकी एक कहते हैं ना कि हमारा जब ध्यान हमारी चीज़ों के ऊपर लग जाता है, ओके, हमारी एक हमारी अपने करियर पे हम फोकस कर पाते हैं, हम अपनी अपनी ऊर्जा से वहाँ पर जुड़ पाते हैं, तब वहाँ पर क्या होता है ना कि हमारी एनर्जी शिफ्ट हो जाती है और हम रिसीविंग मोड में चले जाते हैं यहाँ पर। तो हनुमान बाबा आपकी ये पंद्रह दिन, आपको मैं एक बार बता दूँ कि वो आपको एक एक जो एक नेगेटिविटी, एक दर्द, एक पेन की सिचुएशन से आपको निकाल रहे हैं, प्लस आपको माइंड आपका डाइवर्ट किया जा रहा है, आपका ध्यान ऐसी जगह पर लगाया जा रहा है जहाँ पर आपको आगे के रास्ते और खुलते हुए आपको नजर आएंगे। आपको आपके करियर की तरफ यहाँ पर पुश किया जा रहा है। वो, वो किस लिए? क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत आपकी एनर्जी ऐसी लगेगी कि बहुत बैलेंस हो आप यहाँ पर, ठीक है, एक बैलेंसिंग मोड में आप रहने वाले हो 15 दिन आप। और आपकी फैमिली में जो भी अभी तक आ, कुछ चीज़ें ऐसी हो रखी थी जहाँ पर बहुत आ, खुश, मतलब खुश रहने की कोशिश भी कर रहे थे लेकिन खुश नहीं हो पा रहे थे, ठीक है। बहुत ज़्यादा फैमिली में आ, हो सकता है आर्गुमेंट हो रहे हो, कलेश हो रहा हो या कुछ भी हो रहा हो यहाँ पर, जिसकी वजह से आपका दिल टूटा हुआ था। तो यहाँ पर वो, वो खुशियाँ आपकी फैमिली में भी आ रही हैं और प्लस आप अपने करियर पे फोकस कर रहे हो, आपका नज़रिया चेंज हो रहा है। वो इसलिए क्योंकि अभी तक है ना आपका माइंड अलग ही डायरेक्शन में घूम रहा था। एक आ, बहुत ज़्यादा कहते हैं ना कि जब हमारे दिमाग में ही शांति नहीं है तो हम क्या आगे का सोचेंगे, हम क्या आगे की तरफ बढ़ेंगे यहाँ पर। तो हनुमान बाबा सबसे पहले आपके अंदर शांति महसूस कराना चाहते हैं, आपको सही डायरेक्शन यहाँ दिखाना चाहते हैं, आपके अंदर क्लियरिटी लाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आने वाले 15 दिन में सबसे पहले तो आप जो भी क्लियर नहीं था, एक, आ, एक दुविधा में थे, तो वो दुविधा आपकी दूर कर रहे हैं, प्लस आपको क्लियरिटी दी जा रही है। एक आप है ना इस चीज़, इस चीज़ से आप निकलने के लिए आप खुद उठ रहे हो, खड़े हो रहे हो, एक्शन ले रहे हो आप यहाँ पर। एक कहते हैं ना बहुत स्पीड से सारी चीज़ें आपकी तरफ यहाँ पर आ रही हैं। ये देखो ये एयर साइन है, यहाँ पर ये सोर्स क्या होती है ना, एयर को बताती है यहाँ पर, ठीक है। एयर कितनी फास्ट होती है यहाँ पर, तो बहुत मतलब इतना जल्दी, मैं 15 डेज भी ज़्यादा ही बोल रही हूँ, बहुत बहुत जल्दी आपको यहाँ पर इस सिचुएशन से निकलने के लिए हनुमान बाबा आपको रास्ता दिखा रहे हैं, एक क्लैरिटी दे रहे हैं। आपके माइंड में बहुत एक ठहराव आप महसूस करोगे। एक कहते हैं ना कि आपको ऐसा फील होगा कि मैं बहुत दिनों बाद सोया हूँ और मैं बहुत दिनों बाद कहीं से कुछ मेरी लाइफ में कुछ नया हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि आपका दिमाग गलत चीज़ों में नहीं जा रहा है, ना नेगेटिविटी की तरफ जा रहा है। जो पास्ट में चीज़ें हो चुकी हैं, एक जिसमें आप बहुत ज़्यादा इमोशनली हर्ट हुए पड़े हो, एक जो कहते हैं ना जिस दिल से हम शांति नहीं होती है, हमारा दिल दुखा रहता है, तो वहाँ पर हमारा कुछ नहीं होता। लेकिन आने वाले 15 दिन में आप एक आपके अंदर एक जोश रहेगा, एक जज्बा रहेगा और एक आप बहुत पैशनेट एनर्जी के साथ आप अपनी लाइफ की तरफ, आप अपने करियर की तरफ यहाँ पर फोकस करोगे। वो किसी लिए, किसकी वजह से? वो हनुमान बाबा की ब्लेसिंग की वजह से कि आपको आपकी शिफ्टिंग की जा रही है। इस चीज़ से यहाँ से उठा के आपको यहाँ पर लाया जा रहा है। एक आपको माइंड में क्लियरिटी नहीं थी, दुख पेन में थे, तो वहाँ पर वो रास्ता दिखा रहे, क्लियरिटी ला रहे हैं, पीस ला रहे हैं, शांति ला रहे हैं। यहाँ पर यहाँ पर जो आप नर्वस उदास हो रहे हो, यहाँ पर आपको सिर्फ आपका एक ध्यान वहाँ पर हटाया जा रहा है ताकि आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ो यहाँ पर और किसी बहुत बड़ी पोजीशन को अचीव करो। यहाँ पर आने वाले 15 डेज है ना, आप बहुत आपकी पैशनेट एनर्जी रहेगी, काफ़ी कॉन्फिडेंस आपका हाई रहने वाला है। एक आप है ना बहुत उम, उस एनर्जी में कि किसी चीज़ को आप पकड़ के बैठे हो कि नहीं मुझे ये चीज़ अचीव करनी है और मुझे इस पे बहुत मेहनत करनी है, कड़ी मेहनत यहाँ पर करनी है, क्योंकि आने वाले 15 डेज आप बहुत बहुत बैलेंस होने वाले हो। आप अपनी है ना अपनी न्यू जर्नी यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हो। बहुत इलेवन इलेवन कार्ड है जो न्यू बिगनिंग को बताता है, न्यू अपॉर्चुनिटीज़ को बताता है, न्यू ब्लेसिंग्स को यहाँ पर बताता है। ओके, यहाँ पर आपके किसी के घर में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी मैं देखूँगी आने वाले 15 डेज में, आ, जो कि जो भी इस सिचुएशन से गुजरे हैं, आने वाले 15 डेज एक राहत होगी आपके दिलों और दिमाग में। एक कहते हैं ना, दिल में एक सुकून है और एक माइंड में सुकून है यहाँ पर, ठीक है। एक बहुत मेंटली डिस्टर्ब जो हो रहे थे वहाँ पर आपको क्लैरिटी यहाँ पर मिलेगी, ठीक है। तो ये 15 डेज आपको, आपको खुद हनुमान बाबा खुद हाथ पकड़कर एक ऐसे रास्ते पर, एक ऐसी जर्नी पर लेके जा रहे हैं जहाँ पर आपको सिर्फ आगे का ही और आगे आगे के रास्ते अपने आप खुलते हुए वहाँ पर नजर आएँगे आपको, ठीक है। मैं यहाँ पर ओशो से देखती हूँ अब आपके लिए हनुमान बाबा आने वाले 15 दिन में क्या चेंजेस क्या करने वाले हैं, 15 दिन में क्या चेंजेस एक अकेलेपन से खुद ही बाहर निकल के आ रहे हो क्योंकि आपको खुद चीज़ों का बहुत बेहतर तरीके से चीज़ों को समझ पा रहे हो, जान पा रहे हो। एक, एक एक्शन लेते हुए मुझे नज़र आ रहे हो कि बहुत कुछ हुआ। क्यों? क्योंकि हनुमान बाबा आपको इस सिचुएशन में नहीं देखना चाहते, इस दुख तकलीफ में नहीं देखना चाहते। वो देखना चाहते हैं कि आप आगे बढ़ो, उठो, खड़े हो, आपके लिए बहुत कुछ आगे है, बहुत बड़ी पोजीशन को कुछ को अचीव भी करना है। बहुत क्रिएटिव हो यहाँ पर, अपनी इस नर्वसनेस में नहीं रहना, आपको आपके अंदर जो भी क्रिएटिविटी है उसको, उसको और बेहतर यहाँ पर करो। ओके, ओके, सेलिब्रेशंस, मैंने बोला ना यहाँ पे आने वाले 15 डेज हनुमान बाबा आपको सिर्फ यहाँ पर खुश देखना चाहते हैं और बहुत इस तरह से खुश देखना चाहते हैं जैसे फिर से जो अभी मैं बोल रही थी कि बहुत दिनों बाद आप सोओगे और सोकर आपको ऐसा लगेगा एक, एक फ्रेश एनर्जी आप फील करोगे, एक बहुत पॉजिटिविटी आप अपने अंदर फील करोगे, बहुत वो एक आपका मन करेगा कि हाँ मैं, मैं अभी तक कहाँ खोया हुआ था, मैं क्यों अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं कर पा रहा था, क्यों मैं सेलिब्रेशन नहीं कर पा रहा था, ठीक है। तो क्यों वो इसीलिए क्योंकि आप इस सिचुएशन में थे, लेकिन हनुमान बाबा आपको यहाँ पर एक बहुत खुश आपको करने वाले हैं। सेलिब्रेशन हो रहा है आपके घर में, बहुत आप मगन हो रहे हो, दिल से आप खुश हो रहे हो होते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, क्योंकि ये सब हनुमान बाबा आपको बहुत, आ, यहाँ पर आपको देखना चाहते हैं कि बच्चे कहाँ घूम रहे हो, चलो मेरे साथ और खुश रहो, ठीक है। एक मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सीज़न शायद, आ, ये 15 डेज हनुमान बाबा ने बोला है आपको कि जी ले अपनी ज़िंदगी, खुल के जी अपनी ज़िंदगी। ओके, बहुत पॉजिटिविटी मुझे फील हो रही है यहाँ पर। ओके, कंट्रोल, यस, एक जो माइंड है ना आपका, ये आपको कुछ भी शायद मुझे ऐसा लग रहा है, आ, वो कहते हैं ना जब दबाव आता है ना हमारे ऊपर, प्रेशर आता है, एक बर्डन हम फील करते हैं, एक सिचुएशन को कहते हैं ना कब मैं इस सिचु-, इस बर्डन से, इस, आ, इस स्टकनेस से मैं बाहर निकलूँगा, कब मुझे यहाँ से, आ, निकलने का रास्ता मुझे दिखाया जाएगा। तो यस डियर, यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है, हनुमान बाबा बोल रहे हैं कि आपको रास्ता दिखाया जा रहा है, आपको एक ऐसे रास्ते पे ले जाया जा रहा है जहाँ पर आपको सिर्फ सक्सेस है, जहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटीज है, जहाँ पर आपको बहुत मान सम्मान है और आपकी एक हुन्नरता की एक जो कहते हैं ना आपकी क्रिएटिविटी को आपको प्रूफ करने का एक मौका भी है यहाँ पर, ठीक है। आप मतलब एक, एक खुद आपको यहाँ से निकलकर आप कहाँ जा रहे हो, हनुमान बाबा नेक्स्ट 15 डेज आपकी लाइफ में एक ना शिफ्टिंग कर रहे हैं यहाँ पर। अभी तक आप कंट्रोल कर रहे थे अपनी सिचुएशन को, अपने हालातों से लड़ रहे थे, लेकिन ये 15 डेज आप बहुत देखोगे कि आप कहाँ से कहाँ हो, ठीक है। ओके, हारमोनी, यस। आ, देखो यहाँ पर है ना, ये 15 दिन है ना, मैं आपको यहाँ पर ये बताऊँ कि बहुत शांति से आपके गुजरने वाले, बहुत सुकून से आप रहने वाले हो। एक मुझे ऐसा लग रहा है कि हनुमान बाबा खुद आपको यहाँ पर आपको ड्रीम्स बहुत आएंगे आने वाले 15 दिन में, और बहुत स्पिरिचुअली भी आप बहुत ज़्यादा ग्रो कर सकते हो यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर मुझे किसी किसी की यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक भी हो सकते हो, आप अपनी स्पिरिचुअलिटी की तरफ और ज़्यादा फोकस कर रहे हो। या किसी किसी के लिए मुझे यहाँ पर ये मैसेज मिल रहा है कि आपने अपना शायद करियर ही स्पिरिचुअलिटी की तरफ या चूज़ करा है, ठीक है। तो जब कहते हैं ना कि हमारी इंटेंशन प्योर होती है, सच्ची होती है, हम किसी के लिए कुछ करना चाहते हैं यहाँ पर, तो वहाँ पर क्या होता है ना कि हमारी और उसमें रिकवरिंग की जाती है। तो आपकी एक Spiritual Journey में आपको और ज़्यादा आपको कुछ अपने इंटरनल बॉडी में आपको देखने के लिए यहाँ पर मिलेगा। किसी किसी के लिए यहाँ पर ये मैसेज है। आप देखोगे कि अभी तक आप शायद किसी किसी के लिए मैसेज है कि अभी तक शायद आप मेडिटेशन जो भी आप करते हो स्पिरिचुअलिटी में वो सही से नहीं कर पा रहे होगे या नहीं कर पाते थे, तो यहाँ पर अब आप देखोगे कि आपके अंदर बहुत एक ठहराव है, एक पीस है, एक शांति है, बहुत कुछ यहाँ पर बहुत आसानी से आप यहाँ पर कर पा रहे हो, क्योंकि एक बैलेंसिंग एनर्जी हो रही है आपकी ये 15 डेज आप, ठीक है। ओके, पॉलिटिक्स, यस डियर, आपके साथ तो बहुत मतलब किसी ने बहुत मतलब आपको आ, किसी चीज़ में फंसाया है या पॉलिटिक्स हुई है आपके साथ, चीटिंग हुआ है, धोखा हुआ है, जिसकी वजह से आपका हार्ट ब्रेक भी हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो और उस सिचुएशन में आप फंसे हुए थे जिसमें जिसमें आपका कहते हैं ना कि दिल भी रोया है, शायद आप बहुत रोए भी हो, आप अकेले में बहुत परेशान हुआ, मेंटली डिस्टर्ब हुए हो आप, किसी की एक बहुत चालाकी के शिकार हुए हो आप यहाँ पर। तो जब कहते हैं ना कि जब एक मासूम बच्चा हनुमान बाबा से गुहार लगाता है या जिस धर्म के भी हो प्रेयर करता है, प्रार्थना करता है, तो वो क्या करते हैं बाबा हमें इस सिचुएशन से निकालते हैं। तो नेक्स्ट 15 डेज आप देखोगे कि आपको शायद कुछ सच्चाई आपके सामने आ सकती है, आ, कुछ जो पर्दा अभी तक गिरा हुआ था वो आपके सामने से उठ सकता है। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपकी जो भी आपके साथ साथ में जिसने भी आपके साथ में कुछ चीटिंग करी है, पॉलिटिक्स करी है या जिस चीज़ के भी आप शिकार हुए हो, वो चीज़ें आपको बहुत बेहतर तरीके से आपको समझ आएंगी। मतलब आप लिटरली सोचोगे, आप खुद शायद कुछ ऐसी चीज़ें आपके सामने आ सकती है कि आपको हैरान कर देने वाली होंगी यहाँ पर, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको सिर्फ अपने ऊपर फोकस लगा के रखना है। ये चंद मिनटों का खेल होगा आपके साथ, ज़्यादा देर का खेल नहीं होगा। यूनिवर्स चाहता है, हनुमान बाबा आपको चाहते हैं कि जो चीज़ें आपके साथ हो चुकी हैं उसमें वापस घुसने की ज़रूरत नहीं है। हम आपको इस एनर्जी से निकाल रहे हैं, यहाँ से आपको निकाल रहे हैं, आपके अंदर हारमोनी ला रहे हैं, आपके सामने सच्चाई ला रहे हैं, आपको खुश कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है, सिर्फ आपको अपने करियर पे फोकस बना के रखने की ज़रूरत है। आप अपनी सक्सेस को मैनिफेस्ट करो, आप अपनी आप अपनी सच्चाई से यहाँ पे जुड़ो। आप ये देखो कि आपको क्या दिया जा रहा है, आपको क्लियरिटी दी जा रही है, आपको आगे के रास्ते खोले जा रहे हैं, ना कि इस सिचुएशन में आपको वापस दोबारा जाना है, ठीक है। ये हनुमान बाबा की आपके लिए गाइडलाइंस है। प्लीज़ प्लीज़ इस चीज़ को फॉलो ज़रूर करना। जो भी नहीं सुन रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है कि बस इधर से सुन रहे हो आप, इधर से निकाल रहे हो, तो प्लीज़ वीडियो को यहीं पे आप बंद कर दो, मत देखो उस चीज़ को। मुझे इंट्यूटिवली यहाँ पर पता चलता है सब, ओके। तो यहाँ पर आप मत देखो, बिलीव करते हो तो देखो, वरना मत देखो आप। यस, फाइटिंग, ये देखो थ्री ऑफ सोर्ड्स के नीचे का कार्ड फाइटिंग है। बिल्कुल आपने है ना बहुत बहुत मतलब आपके साथ कुछ चीटिंग है, धोखा है और जिससे हार्ट ब्रेक भी हुआ है, किसी ने बहुत ज़्यादा आपके साथ कहते हैं ना आर्गुमेंट, झगड़ा, लड़ाई झगड़ा, आपको वो कहते हैं ना कि लिटरली आपको ऐसी सिचुएशन में डाल के छोड़ा है जहाँ पर आप शायद बहुत मुश्किल था, लेकिन जब कहते हैं ना जिसके ऊपर कृपा हो राम की वो पत्थर भी तर जाए। ओके, यहाँ पर मैं कुछ ऐसी ही ब्लेसिंग्स देख रही हूँ आपके लिए। एंड आपका रीबर्थ, मतलब आप कैसी सिचुएशन से आप बाहर निकले हो, आपका दोबारा जन्म हुआ, न्यू बिगनिंग की गई है। यहाँ पर हनुमान बाबा नेक्स्ट 15 डेज यानी कि खुल के अपनी ज़िंदगी को जियोगे आप, खुल के इंजॉय करोगे आप। यहाँ पर सच्चाई, एक, एक सच्चाई जिस जिसने भी जो कुछ किया है वो सच्चाई आपके सामने आएगी और आप देखोगे, आप हैरान हो जाओगे। ये देखो सच्चाई में यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि किन्हीं लोगों के सामने आएगी। ये आपके साथ क्यों हुआ, किस लिए हुआ, आपको क्यों इस सिचुएशन में डाला गया, ठीक है, ये भी सच्चाई हो सकती है यहाँ पर। प्लीज़ आप अपनी अपनी सिचुएशन से यहाँ पर मैसेज लेना है आपको, ठीक है। ये हनुमान बाबा तो आप अपना काम कर रहे हैं, आपको सिर्फ अपना काम यहाँ पर करना है, बाकी गो विद द फ्लो, बाकी जैसे बह रहे हो बहने दो अपने आप को, ना अपने आप को रोकने की कोशिश करो, ना किसी को और अपनी तरफ यहाँ पर बढ़ने दो आप। ओके, यहाँ पर आपको बोला यही जा रहा, हनुमान बाबा आपको बोल रहे हैं कि आपका फिर से यहाँ पर नया जन्म दिया जा रहा है आपको, और ये जो एक न्यू बिगनिंग, एक रीबर्थ आपका हो रहा है ना, ये इस ये जो हो गया है इसको छोड़ दो, ये हो चुका है, ये है आपका फ्यूचर, ये फ्यूचर है आपका। Balancing, harm harmony and celebration, ace of swords, जो कि क्लैरिटी का होता है। एक बहुत स्पीड से आप अपने करियर में सच्चाई को आप देख रहे हो, आप अपने ऊपर फोकस कर रहे हो, बहुत बड़ी पोजीशन को आप अचीव कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। एक फाइटिंग बहुत कुछ हुआ है आपके साथ में, हनुमान बाबा को सब पता है यहाँ पर, जिस धर्म के भी हो, तो प्लीज आप उस चीज को थोड़ा सा समझने की यहाँ पर कोशिश करना। ओके, मैं यहाँ पर एंजल डेक से देखती हूँ आपके लिए हनुमान बाबा नेक्स्ट फिफ्टीन डेज आपके कौन सी विश यहाँ पर पूरी कर रहे हैं। जय बजरंगबली, जय श्री राम, जय Shri Ram. Next fifteen days, next fifteen days, next fifteen days. Okay, scared self. यहाँ पर देखो आपके लिए बोला जा रहा है डियर कि आपको किसी से भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके इर्द गिर्द हमेशा स्पिरिट्स रहते हैं। बर्ड अगर आपके पास इर्द गिर्द पिजन, बर्ड कोई भी आते हो ना, तो यानी कि वो आपके स्पिरिट्स हैं, उन्हें आपको ग्रेटिट्यूड पे करना है कि उन्हीं की वजह से और हनुमान बाबा की ब्लेसिंग की वजह से आपको इस सिचुएशन से निकाला और इस यहाँ पर आपको डाला जा रहा है, ठीक है। आपको मतलब बहुत सारे गिफ्ट्स भी आपको अपने अंदर पता चल सकते हैं। कुछ सच्चाई जो मैं यहाँ पर बोल रही थी, कुछ सच्चाई आपको यहाँ पर अपने खुद के बारे में भी यहाँ पर पता चल सकती है, ठीक है। आपको करना क्या है, आपको सिर्फ, अ, आपके स्पिरिट जो है ना, आपकी जो आपकी, अम, आपको सुरक्षित घेरे में डाल रखा है, जो आपको बहुत यहाँ पर, अम, एक ऐसा फील कराएंगे आपके अंदर से एक पीस और एक शांति, एक सुकून जैसा आपको यहाँ पर फील होगा, जो आपको ये करने पर मजबूर कर देगा कि हाँ आप कितने हवा में उड़ रहे हो, कितने फ्री हो आप यहाँ पर, ठीक है। आपको बिना किसी के डर के, बिना किसी भय के साथ आपको सिर्फ अपनी स्वतंत्रता के साथ जीना है, फ्री होके रहना है यहाँ पर, ठीक है। और आपके अंदर जो भी स्पिरिचुअल गिफ्ट्स हैं उनको आपको और थोड़ा सा और विस्तृत रूप में आपको ओपन यहाँ पर करने की ज़रूरत है। यहाँ पर आपके अंदर बहुत ज़्यादा जो मैंने बोला था स्पिरिचुअलिटी यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा ग्रो हो रहा है, तो आपको सिर्फ उसको एक्सप्रेस करो, उसे ओपन करो, उसे बताओ, यहाँ पर छुपा के मत रखो अपनी किसी भी चीज़ को। आपको सिर्फ खुश रहना है। जो मैंने बोला था ना कि बहुत मगन हो रहे हो, खुश हो रहे हो, तो यहाँ पर आपके स्पिरिट्स यहाँ पर बोल रहे हैं कि डरो मत, हम आपके इर्द गिर्द हैं, हम हनुमान बाबा के दूत ही हैं यहाँ पर, और सिर्फ आपको खुश रहना है। और खुश होके कहते हैं ना, जैसे हम कैसे फ्री होके हम डांस करते हैं, अब वो डांस नहीं है, वो आपकी मन की खुशी है, वो आपकी चित्त की खुशी है, वो आपकी आत्मा की खुशी है यहाँ पर, ठीक है। तो सिर्फ आपको अपनी लाइफ में एक रिदम लाना है, एक ठहराव लाना है, ओके। तो हनुमान बाबा आपको यहाँ पर यही मैसेज देना चाहते हैं, ठीक है।
ओके, मैं नहीं निकाल रही हूँ। लॉर्ड गणेशा, इन्फिनिटी अबंडेंस, यहाँ पर गणेश भगवान भी, हनुमान बाबा के साथ साथ गणेश भगवान भी आ चुके हैं। फ्रेंड्स, आपके लिए बोला जा रहा है कि जो भी आपके रास्ते में जो भी अड़चने थी, जो भी परेशानियां थी, जो भी मेंटली आप डिस्टर्ब थे, जो हेल्थ वाइज आप प्रॉब्लम में फंसे हुए थे, किसी की पॉलिटिक्स से किसी का कुछ इश्यूज चल रहा था, फैमिली से रिलेटेड या करियर से रिलेटेड, जो भी हो, आ, मैं यहाँ पर कुछ सिर्फ अपनी अपनी सिचुएशन से यहाँ पर मैसेज दे लेना है आपको। वो सब जो भी अड़चने थी, गणेश भगवान वो सब अड़चनों को आपको, बाधाओं को यहाँ पर दूर कर रहे हैं और आपको स्पिरिचुअलिटी की तरफ से, आपको एक आध्यात्मिक यात्रा की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट यहाँ पर किया जा रहा है और आपको और आगे बढ़ने के लिए यहाँ पर मोटिवेट भी किया जा रहा है। हनुमान बाबा और गणेश भगवान आपको और आपके स्पिरिट्स आपको यहाँ पर यही मैसेज देना चाहते हैं कि आने वाले 15 डेज आपको आपके रास्ते में, मैं जो बोल रही थी ना, एक रास्ता आपका साफ किया जा रहा है, क्लियरिटी आ रही है आपके अंदर, एक आप अपने आप को जान पा रहे हो, अपने कॉन्फिडेंस, अपनी पावर्स में यहाँ पर आप आ रहे हो। ठीक है, गणेश भगवान खुद यहाँ पर आपको ब्लेसिंग्स देने जा रहे हैं। आपको जो भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम थी वो यहाँ पर अब आपकी दूर की जा रही है और अबंडेंस आपकी तरफ यहाँ पर आ रही है। ठीक है, एक ब्लेसिंग्स है उनकी तरफ से जो आपको रिसीव यहाँ पर करना है। ठीक है, वन कार्ड्स और लूँगी बस मैं यहाँ पर। वाह, हायर लर्निंग। देखो यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि अभी तक आप जिस सिचुएशन में भी थे ना, आप ये इस सिचुएशन में एक आपने बहुत ज़्यादा जीवन से सीखा है, जीवन कैसे जिया जाता है, बहुत कुछ जीवन ने आपको सिखा दिया है, समय ने सिखा दिया है कि हमें किस परेशानी से कैसे हमें डील करने की ज़रूरत है, किस परेशानी से हमें कैसे निकलने की ज़रूरत है। हाँ, आपने, मुझे नहीं लगता है कि हिम्मत, एक कहते हैं ठीक है हम सिचुएशन में फंस जाते हैं लेकिन हिम्मत हार जाते हैं, लेकिन जब हम कुदरत का हाथ पकड़ लेते हैं, ईश्वर का हाथ पकड़ लेते हैं, तो वहाँ पर हमारे अंदर स्ट्रेंथ भी आती है, पावर्स भी आती है। ठीक है, तो आपने जो भी उस सिचुएशन से सीखा है और जो भी आपने लर्न किया है, अब बहुत ज़्यादा आपने बहुत कुछ सीख लिया है, समझ लिया है यहाँ पर। ठीक है, आपको बस यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि आपने जो भी अभी तक लर्न किया, क्योंकि आप बहुत ओल्ड सोल हो। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है ना कि किसी किसी के पूर्वज, यस यस स्पिरिट्स, यहाँ पर आपके पूर्वज, ये कोई मेल एनर्जी है यहाँ पर आपका बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा गाइड कर रहे हैं। मुझे यहाँ पर लिटरली मैं बहुत वो फील कर रही हूँ कि किसी किसी के स्पिरिट्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा उनके इर्द गिर्द यहाँ पर रहते हैं और बहुत ज़्यादा आपको प्यार भी यहाँ पर करते हैं। तो जो कुछ भी आपने अपनी लाइफ में लर्न किया है, सीखा है, समझा है, उसे आपको अब बताने की यहाँ पर ज़रूरत है। अपने अंदर लेके मत बैठो यहाँ पर, अब आपको दूसरों को यहाँ पर बताना है। आपने जो भी स्टडी की है, जो भी सबके साथ जो भी सीखा है, समझा है आपने, उसको अब आगे बढ़ाओ, उसे और विस्तृत रूप से आपको फैलाने की ज़रूरत है यहाँ पर। इसीलिए आपको बहुत बड़ी पोजीशन पे यहाँ पर बिठाया गया है, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत कुछ आपने लर्न कर लिया, क्योंकि बहुत आपके अंदर बहुत नॉलेज है, बहुत ज्ञान है और बचा कुछ आपकी सोल ने बहुत कुछ यहाँ पर लर्न भी किया है। अब आपको बोला यही जा रहा है कि आप अपनी लाइफ पर्पस की तरफ बढ़ो और अपनी जो भी आपने अभी तक ज्ञान अर्जित करा है उसे और विस्तृत रूप से आप फैलाओ यहाँ पर, ठीक है। एक्सप्रेस करना है आपको और चीज़ों को और जानना है, समझना है यहाँ पर। ये आपका एक एंड नहीं है यहाँ पर, यहाँ से आगे भी आपकी एक, एक ये एक न्यू जर्नी है, इससे आगे बहुत कुछ है यहाँ पर, ठीक है। तो हनुमान बाबा नेक्स्ट 15 डेज आपके अंदर ये चेंजेस होंगे और ये collective reading थी। I hope आपसे रेजोनेट हो, रेजोनेट होती तो please like comment subscribe. Thank you, thank you so much and bye friends.